Hey guys, welcome back to our channel the Wheel of Fortune 709 Tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक अ ग्रुप रीडिंग लेकर। और आज की रीडिंग में हम देखेंगे कि 2024 का ये जो साल है ये क्या आपके लिए लकी साबित होगा, और अगर होगा तो किस Area of life से ये लकी साबित होने वाला है, यानी कि प्रोफेशनल लाइफ से लकी रहेगा, पर्सनल लाइफ से लकी रहेगा, या कुछ और भी ऑप्शंस हैं। uh, मैंने चिट्स बनाई हुई हैं तो उससे हम चेक करने वाले हैं। एंड कार्ड रीडिंग है तो कार्ड रीडिंग तो रहेगी, लेकिन उससे हम कंफर्म करेंगे। Okay, so pick a group reading है। ग्रुप्स में आपके सामने uh, आपको दिखा देती हूँ, हालांकि टाइम स्टैम्प पर हैं, ग्रुप्स बने हुए हैं आपके बर्थ मंथ के आधार पर, लेकिन सामने से भी दिखा देती हूँ, जो कि अभी मैंने जल्दी जल्दी से तैयार किया क्योंकि लाइव सेशन भी करती हूँ ना, वहां पर भी ज़रूरत पड़ने वाली है, सो मैंने सोचा ऐसे तैयार कर लेती हूँ। तो ये पहला ग्रुप आपका रहता है अगर आपके बर्थ मंथ्स इनमें से हैं तो। And this is second group, group number 2 और ग्रुप नंबर 3। ओके, सो देखिएगा कि कौन से ग्रुप में आ, आपका बर्थ मंथ आता है, उसी की रीडिंग आपने देखनी है। ऑलराइट, ओके गाइस, इसके बाद भी मैं आपको बताना चाहूंगी कि आ, देखो है तो ये जनरल रीडिंग ही, तो जरूरी नहीं कि हर एक बात जो मैं आपको बताऊं वो आपसे रेजोनेट पूरी तरीके से करी जाए, लेकिन ये भी होता है जनरल रीडिंग में कई बार कि रीडिंग जो है 100% 200% रेजोनेट हो जाती है। आप कमेंट्स देखते होंगे, लोग बताते हैं, और उन सभी लोगों की आभारी हूं मैं जो लोग अपने एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर करते हैं, कमेंट्स इतने प्यारे प्यारे करते हैं। मैंने सोचा है कि जो कमेंट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं उनको ज़रूर से शेयर किया करूँगी, क्योंकि लोगों को भी अच्छा लगता है ये। <laughs> तो मुझे किसी ने बोला कि इतने प्यारे कमेंट्स आते हैं तो क्यों नहीं आप शेयर करती हैं, लोगों को अच्छा लगेगा। तो मैं सोचा ठीक है मैं करूँगी। तो कल मैंने किया था, आज भी देखूंगी कि किसका प्यारू प्यारू सा कमेंट आता है, वो ज़रूर उसका स्क्रीनशॉट लेकर मैं शेयर करूंगी। हालांकि लेकर तो मैं वैसे ही रखती हूँ खुद के लिए, लेकिन कभी शेयर नहीं करती थी, बट इस बारी मैं शेयर करूंगी। <laughs> ओके, सो यही है कि कभी 40% 50% रेजोनेट होता है, कभी 100 200 तक हो जाता है, तो डिपेंड करता है। ऑलराइट, इसके अलावा गाइस genderless रीडिंग है तो कोई भी देखिए इसको देख सकता है रीडिंग को, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। और Timeless मैं कहूँगी कि इस साल में देख सकते हो, नेक्स्ट ईयर देख सकते हो, ये एप्लीकेबल रहेगा। काफ़ी सारे लोगों का ये सवाल रहता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 Tarot family जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता है, तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। एंड गाइज, हमारा चैरिटी फेस्टिवल चल रहा है अक्टूबर से फरवरी तक। आप लोगों को पता है या फिर नहीं पता है? अगर नहीं पता है तो मैं अभी बता रही हूँ, सुन लो। तो फटाफट से आपके घर के जो पुराने कपड़े हैं या बर्तन हैं या जो भी पुराना सामान है, बेशक वो फटा हुआ या टूटा फूटा सा नहीं होना चाहिए, बस यूज्ड है एंड ठीक ठाक है, तो वो हमारे एड्रेस पर आप लोग भेज दीजिएगा। और नया अगर भेजना चाहते हैं तो नया भी भेजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा ये। लेकिन वही है, मैं नया <laughs> ऐसे नहीं आप लोगों को बोलती हूँ भेजने के लिए, पता नहीं क्या मतलब निकलेगा लोगों का। लेकिन जो बहुत टाइम से इस family में है उनको तो पता है कि मैं क्यों ये सारी चीज़ें लेती हूँ, सभी लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप यहाँ पर भेज दें। आ, <laughs> लेकिन जो नए लोग हैं उनको थोड़ा वो थोड़ा मिसअंडरस्टूड हो जाते हैं। तो अगर नया भेजना चाहें आप तो बहुत अच्छी बात है, नए ब्लैंकेट्स भेज सकते हैं, कपड़े भेज सकते हैं। बच्चों के कपड़े थोड़े ज़्यादा भेजें, पाँच साल से लेकर बारह साल तक के जो बच्चे हैं, बारह तेरह साल के, चौदह साल के भी चलेंगे, तो वो कपड़े अगर आप भेजोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। पुराने कपड़े भी आप भेज सकते हैं, bed sheets, curtains, okay, and जो भी आपके घर में सामान ऐसा है जो आप यूज़ नहीं कर रहे, uh, जैसे पिछली बारी मुझे कुछ लोगों ने कुछ ज्वेलरी वगैरह भेज दी थी बच्चियों के लिए, तो वो भी मैं दे के आई थी। खाने पीने का सामान आप लोग भेज सकते हो और अगर आप चाहो तो डोनेट भी कर सकते हो आ, हमारे वेबसाइट पर जाकर। तो फरवरी तक ये चलने वाला है आ, हमारा फेस्टिवल। उसके बाद मैं कंटिन्यू नहीं करती हूँ क्योंकि सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा ज़रूरत होती है। आ, भगवान ने चाहा तो आगे भी कर पाऊंगी तो करूंगी <laughs> लेकिन अभी तो खैर नहीं करती हूँ। कुछ लोगों ने नोटबुक्स वगैरह भी भेजे हैं, पेंसिल और पेन वगैरह भी बच्चों के लिए भेजे हैं, तो अगर आप वो भेजना चाहें तो वो भी भेज सकते हैं ज़रूर से। एड्रेस आपको चाहिए तो आप मुझे मेल कर सकते हो, वरना कम्युनिटी चेक किया करो, मैं वहाँ पर पोस्ट डालती रहती हूँ। ओके, तो वहाँ से एड्रेस आप ले सकते हो। तो प्लीज़ इसका आ, हिस्सा बने फेस्टिवल का, इसमें पार्टिसिपेट करें, बहुत से लोगों की हेल्प हो जाती है। हम लोग अपनी तरफ से तो करते ही हैं, आप लोगों से भी हेल्प मांग रहे हैं क्योंकि सारी family ही है अपनी। सो, चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सर्दियों में, किसी को दिक्कत ना हो, किसी की जान ना जाए। ये आ, प्रयास है हम लोगों का <laughs> कि हम उनको सेफ रखें, बाकी फिर भगवान की मर्जी होती है देखो, लेकिन जितना कर सकते हैं उतना कर रहे हैं। तो आप लोग, अगर आप लोगों का, के पास में सामान है काफ़ी कुछ आपने स्टोर रूम में रखा हुआ है, तो उसको निकालो फटाफट से और फटाफट से हमारे एड्रेस पर उसे भेज दो। और अगर वो आ, काफ़ी ज़्यादा उसका अमाउंट बनता है तो आप हमें बता सकते हो, हम अपनी तरफ से किसी को भेजते हैं और सामान मंगवा लेते हैं, तो वो भी हम करते हैं। लेकिन हाँ, बॉक्स वगैरह आपको तैयार करके रखना होगा, ओके? आप ऐसे खुले में नहीं दे सकते, ठीक है? तो इसके लिए आप लोग तैयार रहें। And guys, paid personal readings and free tarot card readings के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारा वेबसाइट। क्रिस्टल्स एंड ब्रेसलेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारा वेबसाइट 709 क्रिस्टल कॉर्नर। और Tarot cards भी आए हुए हैं तो वो भी चेक कर सकते हैं। uh, अब भी स्टॉक आई थिंक नहीं होगा, बट दो तीन दिनों में आ जाएगा। लेकिन जो मैसेजेस के जो डेक है मैसेजेस का जो आपको बहुत पसंद है वो अभी अवेलेबल होगा, वो आप ले सकते हो। और ब्रेसलेट वगैरह कुछ चाहिए तो वो एनर्जाइज करती हूँ मैं, तो उसके लिए अपनी डिटेल कृपया करके सही वहां पर लिखें, क्योंकि बहुत से लोग ना वो जो फेक डिटेल्स है वो लिख देते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं एनर्जाइज कैसे होता है। अगर हम एनर्जाइज करेंगे तो हमें जो डिटेल्स है वो ओरिजिनल चाहिए, अगर आप दूसरा वाला लिख दोगे तो फिर वो असर नहीं करेगा ब्रेसलेट, राइट? बाद में मेल करते हैं कि हमारा ये गलत हो गया, हमारा ये ठीक कर दो, तो फिर दिक्कत हो, हमें भी दिक्कत हो जाती है। मतलब पहले मैं कर चुकी हूँ एनर्जाइज, अब उसके बाद फिर से मैं वापस से करूँ तो दिक्कत होती है, राइट? क्योंकि हमारी एनर्जी, हमारी ताकत तो लगी जाती है उसमें। तो जब आप बुकिंग करते हो कोई भी ब्रेसलेट या क्रिस्टल लेते हो ना, तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है सही सही डिटेल डाला करो यार, क्यों <laughs> मेरे से इतना काम करवाते हो, ठीक है ना? तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना। और फ्री Tarot cards की रीडिंग के लिए इंस्टाग्राम पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आ जाती हूँ लाइव, कभी पोस्ट डालकर रीडिंग कर देती हूँ, कभी लिंक डाल देती हूँ, तो बुकिंग कर सकते हैं। एंड अच्छे अच्छे पोस्ट भी आते हैं आपकी जानकारी के लिए, स्पेल वगैरह मैं शेयर करती रहती हूँ, रेमेडी शेयर करती रहती हूँ। अभी destiny नंबर्स के बारे में बता रही हूँ कि कौन सा destiny नंबर जो है वो उसको क्या उपाय करने चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए, तो वो सारी चीज़ें भी आप देख सकते हैं, ओके? उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड चाहे तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी मैं आती रहती हूँ। और बहुत जल्द मैं आ, अपना जो सेशन है चैंटिंग का वो भी शुरू करने वाली हूँ, तो उसके लिए आप चाहें तो मेंबरशिप ले सकते हैं, वहां पर आपको ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। इसके लिए आप माला ले लें, जपा माला सभी लोग, और बीड बैग जो होता है वो ले लें। ये सारा सब कुछ सामान लेकर उसके बाद आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपका दिल चाहे तो, ठीक है। चलिए गाइस, तो शुरू करेंगे आज की हमारी रीडिंग और देखेंगे क्या कुछ आने वाला है। अपने लिए भी देखूंगी। <laughs> चलिए शुरू करते हैं। All the best. Hi guys, तो जिन्होंने भी चूज किया है ग्रुप नंबर वन को, जहां पर बर्थ मंथ्स हैं जनवरी, अप्रैल, जुलाई एंड अक्टूबर, तो चलिए देखते हैं क्या कुछ आता है आप लोगों के लिए आज की रीडिंग में।
हाँ, तो कैसा रहेगा ये साल आपके लिए? लकी रहेगा? कितना लकी रहेगा? लकी तो देखो रहेगा <laughs> क्योंकि हम मानते हैं और हम जानते भी हैं। सो लकी रहने वाले हैं। अब देखेंगे कि कितना लकी रहने वाला है। सो शुरू करेंगे इन कार्ड्स के साथ। ओके जी, शफल कर लेती हूँ। वैसे तो करके रखा हुआ है लेकिन सामने भी करना पड़ता है। <clears throat> Okay, group number one, group number one, group number one. Okay, page of cups, knight of cups, eight of pentacles, hmm कुछ कार्ड्स मैं और निकालूंगी फिर बताती हूँ। Nine of pentacles, page of swords, fool. थोड़ा सा आपके बारे में बताऊं, आपकी पर्सनालिटी के बारे में। <laughs> हम्म राशियां भी बताती हूँ। राशियां मुझे लगता है आप लोग हो सकते हो। एक तो मुझे लिब्रन एनर्जी आ रही है, तो तुला राशि के हो सकते हैं आप लोग।
कैप्रिकॉन, वर्गो भी लग रहा है मुझे यहाँ पर, कैंसर भी यहाँ पर आ रहा है, कैंसर यानी कि कर्क राशि हो सकती है, पाइसियंस भी हो सकते हो, मीन राशि भी मुझे यहाँ पर लग रही है आप लोगों के लिए, एक्वेरियस भी आ, हो सकते हैं आप लोग। यस, कैप्रिकॉन मैंने बताया ना, कैप्रिकॉन, वर्गो, टॉरस तीनों का ही लग रहा है मुझे। जैसे अभी देख रही हूँ, मैसेजेस चैनल कर रही हूँ तो तीनों का ही लग रहा है कहीं ना कहीं। स्टेबल है एनर्जी, बहुत ही आ, दिखने में काफी शांत हो ऐसा है <laughs> और नहीं हो भी, लोग कहते हैं ना धीर गंभीर, कुछ वैसे से हो, बहुत ज्यादा बात नहीं करना एंड थोड़े से शर्मीले लोग हो सकता है आपको बोलते भी हो कि आप शर्मीले शर्मीले से लगते हो, कम बोलते हो, शांत रहते हो, इस तरह के इंसान हो, काफी इमोशनल हो, लेकिन इमोशंस आई थिंक दिखाते नहीं या दिखाना नहीं आता, ऐसा है। फ्यूचर का बहुत ज्यादा सोचते हो और आपकी एक आदत है, आप अगर मान लो जैसे आप बिजनेस कर रहे हो या जॉब कर रहे हो तो जो पैसा आपको मिल रहा है ना उसको इन्वेस्ट करने का सोचते रहते हो कि कहाँ पर इन्वेस्ट किया जाए जिससे कि आपने जो कमाया है उसका दुगना हो, या जैसे कल को अगर आप काम नहीं कर पाते हो किसी परिस्थितिवश, या जैसे आपको ओल्ड एज का लगता हो कि कल को जब आप you know इतनी एज हो जाएगी आप नहीं कर सकते ढेर सारा काम, तो उस वक्त जो अभी आपने कमाया है वो हेल्प करे, you know. तो ऐसा तो एक वो रहता है ना कि बैंक में है पैसा और ठीक है हमारा काम चलता रहेगा, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, लेकिन आपकी सोच ऐसी है कि वही डबल होना चाहिए और पैसे की चिंता फिर खत्म हो जाए, अपना मंथली हमें कुछ तो मिलता रहे और हमारी सेविंग्स भी रहे, आ, हमारे you know कुछ कठिन परिस्थितियां हो जाती हैं उसके लिए, और फिर आप कमाओ तो ठीक है, कमाते भी रह सकते हैं, लेकिन अगर हम नहीं भी कमाएं तो हमें कोई चिंता ना हो, कुछ वैसी वाली आपकी सोच है, ऐसा मुझे लगता है। किताबें पढ़ने का आई थिंक आपको बहुत शौक है और हमेशा आप पढ़ते रहते हो, बहुत नॉलेजेबल हो, काफ़ी चीज़ों की नॉलेज है आपको, एंड हंसते हमेशा हंसते रहते हो, हंसते खेलते से रहते हो। अगर हैं भी दिक्कतें, मुझे पता है क्या लग रहा है कि बहुत उतार चढ़ाव बहुत देखे हैं आपने लाइफ में, लेकिन अभी ऐसा हो गया ना कि हर बात पर आपको हंसी आती है। <laughs> शुरू में थोड़े से आप परेशान होते भी थे, लेकिन अभी आप हर चीज़ के लिए हंस देते हो कि ठीक है अभी ये तो रहना ही है, कुछ नहीं कर सकते, कुछ वैसा है, आप मतलब एक्सेप्ट करते हो कि ठीक है अभी है परेशानी तो क्या किया जाए।
ओके, और कुछ चीज़ों का है भी दुख है, कुछ चीज़ों को लेकर शिकायत है, मन में ही रखते हो, जल्दी ओपन अप नहीं होते, देख रही हो। और हर वक्त काम करते हो, वर्कहोलिक हो, हर वक्त काम करना, काम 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 ऐसा। एंड थोड़े जिद्दी भी लगते हो, लगता है जैसे अपनी कंडीशंस हर चीज़ में रखना चाहते हो और कुछ चीज़ों को लेकर, हर चीज़ को नहीं, वैसे तो कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए भी मैं आपको देख रही हूँ, सेक्रीफाइस करते हुए भी मैं आपको देख रही हूँ, लेकिन <clears throat> कुछ चीज़ों में आप अपनी कंडीशंस रखना चाहते हो, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। अगर आपकी एज थर्टी है या थर्टी से ज़्यादा है तब तो बिल्कुल भी नहीं। आपको ऐसा है कि स्पेशली अगर यहाँ पर बात पार्टनरशिप की करी जाए, रिलेशनशिप की करी जाए, तो आपके हिसाब से ये है कि मुझे ये चाहिए और ऐसा पार्टनर चाहिए, ऐसा ही चाहिए, मतलब मुझे वो नहीं करना कि ठीक है बाद में देख लेंगे, हो सकता है चेंज हो जाए, वो नहीं। आपको एक ऐसा लाइफ पार्टनर चाहिए जो आपकी जर्नी को समझे, सपोर्ट करे, और अगर वो नहीं कर सकता है तो फिर कोई बात नहीं। फिर इसके लिए आप ना मेंटली प्रिपेयर्ड हो कि अगर मान लीजिए आपको कोई पसंद आता है और उसके साथ में नहीं आपको लग रहा है कि फ्यूचर उस तरीके से बन पाएगा जो आपने सोचा, तो आप छोड़कर आगे बढ़ने के लिए भी तैयार हो, ऐसे खुद को आपने प्रिपेयर किया हुआ है। बातें करने में बहुत अच्छे हो, दिख रहा है मुझे कि आ, किसी से भी बात करते हो तो वो इम्प्रेस हो जाता है और बड़ा मधुर बोलते हो, धीरे धीरे से प्यारा प्यारा सा, या फिर बोलने में बीच बीच में हंसते रहते हो तो वो चीज़ लोगों को काफ़ी पसंद आती है। सभ्य हो, सीधे साधे हो, स्कूल में या कॉलेज में भी होगे तो सबसे अच्छे स्टूडेंट होगे, हो सकता है आपके जो <laughs> टीचर्स हैं वो कहते हो अरे ये सबसे सुलझा हुआ बच्चा है, ऐसा कुछ। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको आपकी पर्सनालिटी के बारे में बताया, मुझे लगा कि मुझे बताना चाहिए। तो अब देख लेते हैं कि ये जो 2024 से कैसा रहने वाला है आपके लिए। 2023 में भी बड़े बड़े ट्रांसफॉर्मेशंस हुए हैं और ट्रांसफॉर्मेशंस <clears throat> अच्छे भी हैं, लेकिन आई थिंक ऐसे ट्रांसफॉर्मेशंस ज़्यादा हैं जिनमें आप कंफ्यूज्ड रहे हो। समटाइम्स आपको अकेलापन महसूस हुआ और फाइनेंसेस को लेकर शायद दिक्कत रही है, मतलब ज़्यादा ऐसा लगता है। कुछ मिला भी है लेकिन जो गया है वो भी कम नहीं था, बट वही है कि आप झेल गए क्योंकि आपको लगता है कि ओके ये सब तो चलता रहेगा, ये वाली चीज़ है, और ये अच्छा है एटीट्यूड, पता है <laughs> ये होना चाहिए हम सभी में। सो लेट्स सी कि ये 2024 जो है कितना लकी रहेगा आपके लिए और किस चीज़ को लेकर लकी रहेगा। सो, दो से तीन कार्ड्स में निकालूंगी, आई मीन कार्ड्स नहीं, ये मैंने अपने खुद के कार्ड्स बनाए हैं वो निकालूंगी। उससे पहले यहाँ से भी कुछ देख रही हूँ।
<coughs> Sorry guys, sorry, actually बोलते बोलते ना ऐसा हो जाता है। लाइव सेशन था सुबह, फिर अभी रीडिंग कर रही हूँ, फिर पर्सनल रीडिंग्स भी हैं, तो गला थोड़ा <laughs> साथ देना बंद कर देता है। हम्म हम्म आ, फिर से यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी आती है for you. Then we have page of wands, sorry, and five of swords, queen of pentacles, and यहाँ पर है queen, king of wands with the high priestess. All right, इसको मैं यहाँ रख देती हूँ। ओके, सो अगर आप स्पिरिचुअलिटी में मानते हो बहुत ही ज्यादा, ठीक है, एक तो जैसे वो लोग आते हैं रीडिंग देखने के लिए जिनको कुछ, जिनको टेस्ट करना होता है कि लेट्स सी Tarot कार्ड काम करता है या फिर नहीं, कुछ वो लोग आते हैं। कुछ लोग वो आते हैं रीडिंग देखने के लिए जिनको पक्का विश्वास होता है कि यहाँ पर कार्ड्स में जो बताया गया है वो होकर ही रहेगा। तो अगर आप उन लोगों में से हो, यानी कि आपने स्पिरिचुअलिटी को बहुत अच्छे से समझा है, जाना है, आ, एक ऊंचे लेवल पर पहुंच गए हो, चीजों को महसूस करने लग गए हो, कुछ लोग हो सकता है यहाँ पर साइकिक हो, इंट्यूटिव हो, या बहुत ज्यादा भक्ति में हो, ऐसा भी हो सकता है कि किसी गॉड गॉडेस को किसी को तो मानते हैं और बहुत ज्यादा भक्ति करते हैं, तो उनके लिए नेक्स्ट ईयर मिरेकल्स लेकर आएगा, ऐसे मान के चलो। जैसे अगर आपका गोल है स्पिरिचुअलिटी में और आगे बढ़ने का, जैसे हम मानते हैं कि हमारा अल्टीमेट ट्रुथ वही है कि हमें स्पिरिचुअलिटी से जुड़ना है और यू नो मटेरियल वर्ल्ड से थोड़ा अलग होना है, दूर होना है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ तकलीफें ही आपको मिलने वाली हैं। तो जो इस बात को समझते हैं और प्रैक्टिस कर रहे हैं स्पिरिचुअलिटी में और ज्यादा आगे बढ़ने के लिए, आ, उनके लिए नेक्स्ट ईयर बहुत ही ज्यादा लकी रहेगा। उनको आ, कुछ साइंस देखने को मिलेंगे, कुछ क्या मैं कहूंगी कि ढेर सारे साइंस देखने को मिलेंगे। एंड हो सकता है उनको डबल वन, इलेवन इलेवन या ट्रिपल टू बहुत ज्यादा देखने को मिले और शुरुआत अभी से हो गई हो। ये जो नंबर होता है ना एंजल नंबर, ये रहता है एक मैजिशियन का नंबर समझ सकते हो। मतलब अगर आपको ये नंबर दिख रहा है तो आप समझ जाओ कि इस मोमेंट में आप कुछ भी मैनिफेस्ट करोगे वो हो जाएगा, रियलिटी में चेंज हो जाएगा।
अब ऐसे में बोलते हैं कि अगर आप बहुत निगेटिव होते हो ना और आपको ट्रिपल वन इलेवन इलेवन दिखता है ना, तो आपके लिए खतरा हो जाता है, क्योंकि आप कुछ गलत ही सोच रहे हो और वो रियलिटी में चेंज हो जाता है। तो हमें बोला जाता है प्रैक्टिस करने के लिए मेडिटेशन करो, क्लींजिंग करो, जिससे कि निगेटिव थॉट्स आप पर भारी ना पड़े। ओके, अब अगर आप स्पेशलिटी में हो तो सीधी सी बात है निगेटिविटी उतना हावी नहीं हो सकती। ऐसा नहीं है निगेटिव थॉट्स नहीं आते हैं, वो तो आते हैं, हम सबको आते हैं, फिर हम हैं इंसान, इन चीजों से घिरे हुए हैं, आते हैं, लेकिन पॉजिटिविटी उस हद तक काम करती है हमारे लिए कि निगेटिविटी का कोई असर होता नहीं। तो यानी कि नेक्स्ट ईयर आप कुछ भी सोचोगे, मान लो आपने सोचा कि आपका इनर वर्क कंप्लीट हो गया है, आपने सोचा कि आप आपके एंजल से एंसेस्टर्स जो आपके हैं उनसे मिल चुके हो, ठीक है, ऐसे आपने अफर्म किया, तो आपको वो दिख जाएंगे, आपकी मीटिंग हो जाएगी, ठीक है, आप कहीं ना कहीं टेलीपैथिकली उनसे कनेक्ट होना शुरू हो जाओगे। अगर आप भक्ति कर रहे हो, किसी भगवान में मान रहे हो, तो उनके दर्शन आपको हो सकते हैं, या कोई ऐसा काम आपका बनेगा जो कि अभी आपको लगता है इम्पॉसिबल है, हो ही नहीं सकता, तो आपकी श्रद्धा, आपके फेथ के चलते वो काम पूरा होगा। आप देखेंगे, पूरी दुनिया देखेगी कि ऐसे हो कैसे गया, ठीक है। यानी कि स्पिरिचुअलिटी के दम पर आपने कुछ भी मैनिफेस्ट किया है, कुछ मांगा है या कुछ चाहते हैं, नेक्स्ट ईयर वो काम जरूर होगा। अब दूसरे लोगों की बात कर लेते हैं जो कि स्पिरिचुअलिटी में बहुत अच्छे अभी हाल फिलहाल में नहीं है, नए नए हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उनके लिए अगर मैं देखूं तो एक तो ब्लेसिंग ये है कि शादी आपकी हो सकती है, थोड़ा कठिन परिस्थितियों में होगी लेकिन हो जाएगी, ऐसा होगा। थोड़ा कुछ लड़ाई झगड़े आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं फैमिली में या फिर आसपास के लोगों के साथ में, लेकिन शादी आपकी हो जाएगी कैसे भी करके। तो ये गुड न्यूज है। गुड न्यूज मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप चाहते हो, यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड्स है, इसका मतलब है कि वो आप चाहते हो। अगर यहाँ पर किंग ऑफ कप्स होता और आ, फिर ये कॉम्बिनेशन बना होता तो वो एक जोर जबरदस्ती की बात हो जाती कि फैमिली चाहती है शादी करें एंड फिर वो होती शादी और आपको अच्छा नहीं लगता, लेकिन यहाँ पर वो चीज़ नहीं है। I think आपको पता है आपको किससे शादी करनी है, आपने उनको चुन लिया है, आपको पता है वो आपके लिए परफेक्ट हैं। कुछ थोड़े बहुत डिफरेंसेस हैं क्योंकि फाइव ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पर, तो ईगो क्लैशेस वगैरह कुछ तो होते हैं आप दोनों के बीच में, बट आपको पता है आपको उन्हीं के साथ जाना है, तो आपने डिसाइड कर लिया है, वो भी तैयार है, उनको देखकर लगता है, तो शादी आपकी हो जाएगी। तो इस दृष्टि से देखें तो लकी है ये साल आपके लिए। आ, तीसरा मैं देख रही हूं कि कुछ नया बिजनेस या जॉब आप करने का सोचोगे। अगर अभी कुछ भी कोई बिजनेस जॉब अभी तक किया ही नहीं है तो नेक्स्ट ईयर से शुरुआत होगी। अगर आप अभी भी कुछ कर रहे हैं तो नेक्स्ट ईयर कुछ नया शुरू करेंगे, वो तो रहेगा ही, और ज़्यादा थोड़ा फैलाने की, काम को फैलाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा रिस्की आपको लगेगा, आपको लगेगा कि पता नहीं आप कैसे सब कुछ मैनेज कर पाओगे, आपकी अपनी कुछ चीज़ें हैं जिनको संभालना, पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई, फिर प्रोफेशनल लाइफ उसको भी हैंडल करना है, कैसे कर पाओगे। तो शुरू में थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, लेकिन जैसे जैसे महीने निकलेंगे <clears throat> सब कुछ बैलेंस हो जाएगा। तो ये जो चीज़ें मुझे क्लियरली यहाँ पर दिखाई दी हैं आपके लिए, वो मैंने आपको बताया है। एंड हाँ, अगर आप सिंगल हैं, <coughs> अगर आप किसी को नहीं जानते, नहीं पहचानते, उनका भी सवाल होगा कि हमारा क्या हो सकता है नेक्स्ट ईयर। तो अगर आपकी इच्छा है नेक्स्ट ईयर किसी के साथ में आगे बढ़ने की, लाइक आप चाहते हो कि कोई आपको मिले, तो इच्छा वो आपकी पूरी हो जाएगी। अगर आपकी इच्छा नहीं है तो ये काम नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड्स है, इसलिए बोल रही हूँ। ओके, किंग ऑफ वॉन्ड्स मतलब जो ये चाहेगा वो इसको मिलता है, अब चाहे कैसे भी मिले। इसने अगर ठान लिया कि इसको कोई चीज चाहिए तो मिलेगी जरूर, तो वो आप पर है। अगर आप चाहते हो कि कोई आपको मिले, आप सिंगल ना रहे, आपको कोई मिल जाएगा फॉर श्योर, क्योंकि क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पर। और जो पार्टनर आपको मिलेगा बहुत ही धीर गंभीर होगा, एंड uh, ऐसा पार्टनर होगा जो कि मतलब धीर गंभीर भी नहीं कहूंगी कि सिचुएशन की बात है, जहां पर उसको सीरियस होना है वो सीरियस होगा आपका पार्टनर, जहां पर मस्ती करनी है मस्ती करेगा, रुपए पैसे का बेहद ख्याल रखेगा। <laughs> हाँ, और हो सकता है कि उनका अपना बिजनेस भी हो, तो वो वाइब्स आ रही हैं, ठीक है। और संभाल लेगा, घर भी संभाल लेगा, बाहर का भी संभाल लेगा या संभाल लेगी, ऐसा पार्टनर आपको मिलेगा। इसके अलावा देख लेते हैं कहाँ से लक आपका साथ देगा, और उसके लिए फिर <clears throat> क्लैरिफिकेशन मांग लेंगे। ओके, एक यहाँ पर कार्ड आया जो कि मैंने कहा था कि दो से तीन में निकालने वाली हूँ, सॉरी गाइस सॉरी। तो कहाँ से लकी रहने वाला है, तो पहला कार्ड आपके लिए आया है लव। तो लव लाइफ आपकी अगर देखी जाए तो नेक्स्ट ईयर बहुत अच्छी रहेगी, लक आपका पूरा साथ देने वाला है। तो जैसा पार्टनर आपको चाहिए, जैसा रिलेशनशिप आपको चाहिए, वो आपको मिलेगा। अगर आप लोग मैरिड हैं तो वापस से वो प्यार अगर खो गया है, वो प्यार आपको वापस से देखने को मिलेगा जो कि शुरुआती दिनों में हुआ करता था। और अगर अभी भी प्यार है, कोई लड़ाई झगड़ा आर्ग्यूमेंट्स नहीं है, तो और ज्यादा प्यार बढ़ेगा, बस। <laughs> दूसरा यहाँ पर आपके लिए कार्ड आया है ट्रैवल का। तो अगर आप ट्रैवल करने का बहुत दिनों से सोच रहे हो तो आपकी वो इच्छा पूरी होगी। और नेक्स्ट ईयर इसमें आप देखोगे लक आपका साथ दे रहा है, कोई ना कोई प्रपोजल आपको मिलता रहेगा।
आई मीन आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, रिलेटिव हो सकते हैं, वो बोलेंगे हमारे साथ चलो घूमने के लिए, ये हो सकता है। या फिर आप ही कोई ट्रिप you know plan करोगे तो आप जा सकोगे, चाहे दो से तीन ट्रिप्स करो चाहे एक ही करो, लेकिन इसमें दिक्कत कोई नहीं आएगी। मेरे साथ अभी हाल फिलहाल में तो ये बहुत ज्यादा होता है, ये मतलब मेरे मंथ्स नहीं है <laughs> नहीं आप लोग गेस करने लग जाओ अच्छा ये दी अपने लिए भी देख रही है, नहीं इसमें नहीं है। मैं बता रही हूँ कि मैं प्लान करती हूँ लेकिन फिर वो हो नहीं पाता काम के चलते, मैं जा नहीं पाती। जबकि मुझे बहुत ये शौक है कि हर छः महीने में कहीं तो मैं घूमने के लिए जाऊँ, और अच्छा रहता है, माइंड फ्रेश होता है, नई चीज़ें चीज़ों को आप एक्सप्लोर करते हो, जानकारी होती है, तो शेयर भी करती हूँ मैं यहाँ फैमिली के साथ। तो नहीं अभी हाल फिलहाल में तो हो पा रहा है, let's see आगे होगा या नहीं होगा। तो मैं बस बता रही हूँ कि बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि ट्रैवल में क्या है, वो तो हम प्लान करेंगे चले जाएंगे, नहीं होता बाबा। <laughs> यहाँ पर बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि हर साल कुछ प्लान करते होंगे और फिर कैंसिल हो जाता होगा। तो नेक्स्ट ईयर ऐसा है कि जहां पर भी आप जाना चाहें, अगर तीर्थ भी करना चाहें तो नेक्स्ट ईयर आपके लिए बेस्ट है। लक पूरा पूरा साथ देगा। एनसी स्पेशलिटी, मैंने आपको सबसे पहला मैसेज यही दिया था, और देखो यहाँ पर ये आ गया। <clears throat> तो इस एरिया से आप काफी ज्यादा लक आपका साथ देगा और हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी। अगर आप हेल्थ के लिए, फिटनेस के लिए कुछ करना चाहते हो, नेक्स्ट ईयर से आप शुरू कर पाओगे। जिम जाना, वर्कआउट करना, योगा करना, मेडिटेशन करना, मॉर्निंग इवनिंग वॉक हो गया, डाइट प्लान अपना सेट करना हो गया, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं अच्छे से आप कर पाओगे। और बहुत लंबे समय से अगर इश्यूज चल रहे हैं, हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, उसका ट्रीटमेंट भी आप ले रहे हो, तो नेक्स्ट ईयर आपको आराम यहाँ से मिलेगा। ठीक है, तो हेल्थ आपकी परफेक्ट रहेगी। और भी देख लेते हैं, चलो। <clears throat> किसी का यूनियन, रीयूनियन कोई मैनिफेस्ट कर रहा है, आप लोग चाहते हैं कि हो जाए तो वो भी हो जाएगा, क्योंकि लव के लिए आया है कार्ड, तो लव लाइफ आपकी अच्छी रहेगी। हो सकता है अभी सवाल हो, सेपरेशन है तो वापस से मिलेंगे या फिर नहीं, वापस आएंगे हमारे पार्टनर या नहीं, कॉल या मैसेज होगा या नहीं, ब्लॉक कर रखा है अनब्लॉक करेंगे या फिर नहीं, बिल्कुल होगा, ये सब कुछ होगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपको कोई नया मिल जाए। यस, हायर पावर, तो किसी ना किसी तरीके से एनर्जीज जो हायर पावर है वो आपके साथ रहेंगे, आपके अराउंड रहेंगे, आपको गाइड करते रहेंगे। आपको जहां पर भी लगेगा कि आप अकेले हो, समझ नहीं आ रहा कौन सा डायरेक्शन चूज किया जाए आपके डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए, ये एनर्जीज आपका साथ देने वाली हैं नेक्स्ट ईयर। तो आपको अलग से किसी रीडिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको खुद रास्ते दिखते जाएंगे, आपको क्लैरिटी मिलती जाएगी। ये देखिए, मैं इसी के बारे में बात कर रही थी। इस साल रहा है ऐसा कि आप कुछ भी शुरू करते होंगे तो ऑब्स्टिकल्स आते होंगे, लोग कभी कुछ कह देते हैं या डिले हो जाती हैं चीजें, लेकिन नेक्स्ट ईयर ऐसा नहीं होगा। ओके, <clears throat> और कई सारी चीजों का सच भी आपको पता चलेगा, कार्ड्स में ये भी आता है। कुछ चीजें अगर आपसे छिपी हुई हैं, सामने आपके नहीं आई हुई हैं, तो नेक्स्ट ईयर वो सारी चीजें खुलकर आपके सामने आएंगी। अगर इस तरीके से देखें तो यहाँ से भी लकी है। अब इसको लेकर कुछ लोगों का परसेप्शन थोड़ा अलग हो जाता है कि अच्छा कुछ ऐसा पता चले चलेगा हम उदास हो जाएंगे। आपको नहीं सोचना है कि उदास हो जाएंगे, आपको खुश होना चाहिए, क्लैरिटी मिली है तो आप आगे बढ़ पाओगे, राइट। और मैं देख लूंगी ये क्या ट्रुथ है, किस बारे में है। एक्सेप्टेंस, कई सारी चीजों को आप एक्सेप्ट भी कर पाएंगे जो आपके बारे में है, आपकी पर्सनैलिटी के बारे में हो सकता है बहुत सारी चीजें आपको नहीं पता है। जैसे अभी मैंने destiny नंबर वन की रीडिंग करी थी तो वहां पर कुछ लोग बोल रहे थे, दो से तीन लोग थे, कह रहे थे नंबर वन मेरे से रेजोनेट नहीं किया, लेकिन अगर उनका destiny नंबर वन है तो वो रेजोनेट करेगा ही करेगा। अगर एनी how वो रेजोनेट नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि जो उनका नेचर है या जो वो खुद हैं, उनको खुद नहीं पता कि वो कैसे हैं। ऐसा हो जाता है कई बार। और इसीलिए मैं बोलती हूँ कि आप मेडिटेशन करें, योगा करें, जिससे आपको पहचान हो खुद की, राइट। सी क्या मैं क्यों ऐसे बोल रही हूँ, क्योंकि जो destiny नंबर्स मैं बता रही हूँ ना, उस व्यक्ति का वैसा स्वभाव होना चाहिए या उसको वैसे काम करना चाहिए, उसको सक्सेस तभी मिलेगी। जैसे नंबर वन वालों के लिए था कि उनको कंट्रोल करने की आदत है, तो उनके उनका सक्सेस की भी वही है। अगर वो चीजों को कंट्रोल में नहीं लेंगे ना तो वो सक्सेसफुल नहीं हो सकते। अगर वो ये नहीं कर रहे हैं तो वो पीछे रह जाते हैं, ऐसा है। तो अगर आपने खुद में वो चीज नहीं पाई है अभी तक, महसूस नहीं किया या नहीं जाना है ना, तो आपको इस पर काम करना चाहिए। आपको ये नहीं कहना है कि रेजोनेट नहीं कर रहा, आपको सोचना है कि जब ये चीजें बताई गई हैं तो क्यों मेरे में वो चीज नहीं है, क्यों मैं कंट्रोल नहीं कर पा रही चीजों को, या क्यों मैं डिसिप्लिन नहीं रह पा रही हूँ, मुझे डिसिप्लिन चाहिए। <clears throat> नंबर वन वालों को ये भी बोला गया है कि अगर वो डिसिप्लिन लाइफ नहीं जीते हैं ना तो वो पीछे रह जाते हैं, क्योंकि सन का नंबर है वो, तो उनके लिए जरूरी है कंट्रोल बनाना, डिसिप्लिन लाइफ you know Jeena and अपना शेड्यूल बना के सारी चीजें प्लान करना। अगर वो नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं इसीलिए वो सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं, चाहे वो पर्सनल लाइफ हो चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो। भले ही कोई उनको घमंडी बोले, भले ही कोई उनको ईगोइस्टिक बोले, <laughs> वो उन सारी चीजों की आपको परवाह नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वही वो गुण भी हैं, अब गुण भी हैं, तो उन्हीं के साथ आप आगे बढ़ोगे। और मैं इसके बारे में डिटेल में आपको बताऊंगी, हो सकता है अभी भी बता रही हूँ आपको बुरा लगे, लेकिन भगवान ने बनाया है आपको कुछ तो सोच के, है ना। तो अगर आप उसका विरोध करते हैं तो <clears throat> आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। अगला कार्ड आपके लिए आया है अबंडेंस का, एक्सेप्टेंस एंड अबंडेंस।
तो जैसे ही आप खुद को एक्सेप्ट करोगे और अपनी कमियों के साथ या अपनी खूबियों के साथ आ, काम करोगे, कुछ प्लान करोगे, तो आपको सक्सेस मिलने ही वाली है। तो कुल मिलाकर आ, ये कहना सही होगा कि जो नेक्स्ट ईयर है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लकी साबित होने वाला है, क्योंकि आपके लिए अबंडेंस का कार्ड आ चुका है और ईश्वर की कृपा आप पर बनी रहेगी। हालांकि वैसे भी बनी रहती है, लेकिन चमत्कार आपको नेक्स्ट ईयर देखने को मिलेंगे। मिरेकल्स जिनकी हम बात करते हैं कि कभी तो कोई तो मिरेकल हो, ओके, तो वो मिरेकल्स आपको नेक्स्ट ईयर देखने को मिलेंगे। Confidence is your key to success. तो आपके सक्सेस का जो की है वो है कॉन्फिडेंस, यानी कि नेक्स्ट ईयर आप अपना कॉन्फिडेंस दिखाएं और आगे बढ़ें। हर एक सवाल का जवाब भी आपको मिलेगा उसी कॉन्फिडेंस के आधार पर। और आप कुछ भी काम करते हैं, नया जॉब, नया बिजनेस, या कुछ अभी भी बिजनेस या जॉब कर रहे हैं, कुछ और ट्राई करते हैं, सक्सेस आपको पक्का मिलने वाली है next year. Okay, all right guys, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं आप लोग, मैं जानना चाहूंगी किन लोगों ने ये वाला ग्रुप सिलेक्ट किया था। एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड uh, सुबह वाला जो सेशन है उसे भी देखें। और अगर पसंद आता है तो बताएं, मैं फिर से एक लाइव सेशन लेकर आप लोगों के लिए जरूर हाजिर हो जाऊंगी। ऑलराइट, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है ग्रुप नंबर टू, जो कि है कुछ इस तरह से, फरवरी, मई, अगस्त एंड नवंबर, अगर आपके बर्थ मंथ्स हैं तो ये रीडिंग आपकी है। तो चलिए देखते हैं कि जो नेक्स्ट ईयर है वो आपके लिए कैसा रहेगा, लकी साबित होगा या फिर अनलकी तो बिल्कुल नहीं होगा। <laughs> तो चलिए देखते हैं क्या कुछ निकल कर आता है हमारे कार्ड्स में। शुरू करते हैं रीडिंग। गाइस, अगर आपने इंट्रो नहीं सुना है, इंट्रो जा, जाकर जरूर सुने। जाकर क्या है <laughs> जाकर जरूर सुने, आपको काफी कुछ वहां पर नई नई बातें पता लगेंगी <laughs> जो कि मैंने शेयर करी है। तो भाई आपके काम आ सकती है। हम्म, एक मिनट, हाँ जरा प्रे कर लूं। ऑलराइट, <clears throat> Group number two, group number two, group number two. Okay. Ace of Swords, Chariot, Knight of Swords, Page of Wands, Ten of Pentacles, the High Priestess, <clears throat> Page of Cups, Emperor, Queen of Cups, Four of Cups, and King of Swords. Okay. Ace of Pentacles. Congratulations, guys. साल आपके लिए लकी है। Okay, bottom of the deck है एस ऑफ पेंटिकल्स। देखने में बड़ा छोटू सा लगता है, मतलब बहुत प्रभावशाली नहीं लगता, छोटू तो क्या है ये कार्ड, लेकिन इसके मायने बहुत गहरे हैं। <laughs> हम्म, ये स्टेबिलिटी का कह सकते हैं सिंबल है, साइन है। सो, uh, हाँ, नेक्स्ट ईयर क्या कुछ है, यहाँ से भी दो कार्ड्स निकाल लूं फिर बताती हूँ आपको। <clears throat> Five of Swords, Moon, Queen of Cups, again, World, okay, Temperance, ठीक है ठीक है ठीक है, Ten of Wands, very nice. हम्म, तो देखो मैंने आप लोगों को बोला था कि आ, कहाँ पर ये साल लकी साबित होगा पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। जो हैंड रिटन हैंडमेड कार्ड्स हैं उनको देखकर, लेकिन उससे पहले भी यहाँ से मैं कुछ बताना चाहूँगी। पहले आपकी पर्सनालिटी के बारे में थोड़ा बहुत बताऊं, जो पाइल वन में भी मैंने किया, हो सकता है आपको पसंद आए ये। तो शुरू करते हैं। एक तो मुझे लग रहा है हो सकता है आपका destiny नंबर टू हो। आ, अगर destiny नंबर टू नहीं भी है तब भी आप काफ़ी ज़्यादा भावुक हो, बहुत इमोशनल हो, बहुत जल्दी आपको रोना आ जाता है, बहुत जल्दी आपका दिल दुख जाता है, प्यारे बहुत हो, क्यूट हो, काइंड हो, हर किसी को प्यार करना चाहते हो, किसी को ना नहीं बोल पाते। <laughs> कोई एक छोटा सा गिफ्ट अगर आपको दे, उस गिफ्ट को बड़ा संभाल के रखते हो और बदले में उससे कहीं ज़्यादा बड़ा, कहीं ज़्यादा कीमती गिफ्ट देने की इच्छा आपकी रहती है और जो आप जैसे तैसे करके कर भी देते हो। आ, खुद के लिए कुछ खरीदो नहीं खरीदो, लेकिन अगर बाहर जाते हो फैमिली को कभी नहीं बोलते, उनके लिए ज़रूर पक्का कुछ कुछ ना कुछ लेके जाते हो। और भी जो लोग हैं जिनको आप जानते हो उनके लिए भी गिफ्ट्स आपको देना बहुत पसंद है, I think, जितना कि मैं समझ पा रही हूँ। <clears throat> इसके अलावा प्यार में बहुत धोखे खाए होंगे आपने, जितना कि मैं समझ पा रही हूँ कार्ड्स देखकर। प्यार में धोखे खा जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इमोशनल है। जैसे किसी ने भी थोड़ी सी केयर करी, थोड़ा सा प्यार दिखाया तो आप पड़ जाते हो उसके प्यार में। <laughs> ऐसा है, तो इस वजह से धोखे मिलते हैं। और वो भी ऐसे धोखे मिलते हैं जो कि जैसे मान लो किसी से आपने फ्रेंडशिप करी या किसी से रिलेशनशिप में आप गए, वो चलता है सालों साल आपका रिलेशनशिप, और सामने वाला बातें छिपाए जा रहा है, आपको you know manipulate किए जा रहा है, और आप होते रहते हो अंधा विश्वास करके, क्योंकि आपके मन में कपट नहीं है ना, तो आप समझ नहीं सकते कोई इंसान कितना गलत कर सकता है। <laughs> हाँ, ऐसा है, तो नहीं समझ पाते आपके सामने वाला आपके साथ खेल रहा है और वो इमोशंस के साथ खेलता है। और एक टाइम के बाद चीज़ें आपके सामने आती हैं जब लगभग एंड हो चुकी होती हैं। जैसे रिलेशनशिप को ही अगर मैं लूँ तो पता चला कि सामने वाले की एंगेजमेंट हो गई, शादी हो गई, तब आपको पता चला कि अरे <laughs> मैं इसे प्यार कर रही थी या प्यार कर रहा था और ये तो किसी और के साथ ही था, एंगेजमेंट हो गई, शादी हो गई, ऐसा। फ्रेंडशिप में भी जब सामने वाला आपको किसी और के साथ दिख जाता है तब आपको समझ आता है अरे ये मेरा बेस्ट फ्रेंड नहीं था, ये चीज़। तो ये आप बहुत फेस करते होंगे। <clears throat> देखने में कुछ थोड़े से अकड़ू लगते होगे, हो सकता है, आ, क्योंकि अट्रैक्टिव हो तो अकड़ू मतलब लगते नहीं हो, लेकिन अगर आप लोगों से पूछोगे तो वो कहेंगे कि शुरू में जब मैंने आपको देखा तो आप बहुत घमंडी लग रहे थे, कुछ उस तरीके से ये चीज़ है। अच्छा, ईगो थोड़ा सा आप में भी है <laughs> वो दिखाई देता है, थोड़े से ईगोइस्टिक हो, लेकिन वही है, प्यार के सामने कुछ नहीं टिकता आपका। ईगो आपका रहेगा जहां पर आपको प्यार नहीं है किसी से, वहां थोड़ा ईगो दिखाते हो, लेकिन जहां किसी से प्यार हुआ फिर कुछ भी नहीं। और कई बार आ, ऐसा होता है कि प्यार में आप अपनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो भी भूल जाते हो, और ये चीज़ बड़ी पेनफुल हो जाती है बाद में। आ, दिमाग के तेज हो और मल्टीटास्किंग करने में काफ़ी अच्छे हो आप, दो चीज़ें एक साथ आराम से हैंडल कर सकते हो, पर्सनल लाइफ प्रोफेशनल लाइफ को। बात करने में काफ़ी अच्छे हो, लोग बड़े अट्रैक्ट भी होते हैं आपसे क्योंकि सुनने की क्षमता आप में बहुत अच्छी है। लोग सुनाना तो चाहते हैं लेकिन सुनना नहीं चाहते, और इसमें आप बहुत अच्छे हो, सुनते हो आराम से बैठकर बातें लोगों की, तो इसमें काफ़ी अच्छे हैं आप। एक चीज़ और है, किसी को धोखे में नहीं रखते, क्लैरिटी दे देते हो। अगर किसी को पसंद करते हो तो, नहीं करते हो तो, ऐसा नहीं अटका के रखा जाए, मजे लिए जाए, वो नहीं करते आप, which is a very good thing. And एक हीलर हो, अब हो सकता है सच में आपका प्रोफेशन हो हीलिंग का, या फिर वैसे ही आपको मतलब लोगों की हेल्प करना, काउंसलिंग करना लोगों की पसंद है। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है हो सकता है आप साइकिक हैं या इंट्यूटिव हैं, कुछ चीज़ों का अंदाज़ा आपको पहले से हो जाता है या फिर हर एक चीज़ का हो जाता है। ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपके लिए। लोग आपकी एडवाइस लेते हैं, और कई बार ऐसा होता है कि आप लोगों को, लोगों की लाइफ बनाने के लिए उनको एडवाइस देते हैं और वो एडवाइस लेने के बाद सक्सेसफुल होते हैं और बाद में आपको चाटा मार देते हैं, तो ये भी हो सकता है आपके साथ होता हो। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, अभी हो सकता है कि उतार चढ़ाव ज्यादा है, लेकिन आने वाले 3 से 4 सालों में आप एक बहुत ही अच्छी पोजीशन पर होगे और आपका अपना, आपके नाम पर घर होगा, आप गाड़ी चाहते हो तो वो होगा, अच्छा पार्टनर होगा, सब कुछ होगा। और अगर आप मैरिड हो और मैरिड लाइफ में इश्यूज चल रहे हैं, 3 से 4 सालों में देखना, बोलते हैं ना काया पलट, वो हो जाएगा, ये गारंटी है। <laughs> सिर्फ एक चीज ध्यान आप रखें, एक तो आप चैरिटी करते रहें, जितना है उतने में करते रहें, ठीक है। जैसे अभी मैं भी बोलती हूँ ना कि चैरिटी फेस्टिवल है, आप लोग थोड़ा सा डोनेट करें, तो बहुत से बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो बोलते हैं कि दी हमारे पास तो है ही नहीं, हम 1 रुपए या 2 रुपए या 5 रुपए करें तो चलेगा क्या? चलेगा नहीं, दौड़ेगा।
ओके, तो ये आपके लिए भी है, आप कहीं भी करो, मैं ये नहीं कह रही कि आपको यहाँ, अ, इस फैमिली में ही करना है, नहीं, आप कहीं भी करो, लेकिन चैरिटी करते रहो। दो तीन रुपए पांच रुपए भी करोगे ना वो भी बहुत है, लेकिन आपको करते रहना है। और आप हो भी तो ऐसे, मतलब अगर मैं नहीं भी कहूँ तब भी आपका मन करेगा, है ना, आपको दिल करता है ना हेल्प करने का, सच बताना है आपके साथ ऐसा, तो वो करते रहो, उसको रोकना नहीं है। और ये इच्छा नहीं रखनी है कि सामने से भी आपको मिलेगा, नहीं मिलेगा चलेगा, ठीक है। कई बार जैसे नुकसान भी होता है तो भी आप लोगों की हेल्प करो, राइट, ये है, और ये भावना सबके अंदर होनी चाहिए, <laughs> ठीक है ना। तो ये कुछ थोड़ा बहुत मैंने आपको बताया आपके बारे में, ताकि आपको समझ आए कि रीडिंग आपकी है या फिर नहीं है। ये थोड़ा बता देते हैं तो लोगों को अच्छा लग जाता है कि अरे ठीक है, ये मेरी है, मेरी है। <laughs> तो अब हम देख लेते हैं कि ये साल कितना आपके लिए लकी रहने वाला है और कैसे लकी रहने वाला है। ऑलराइट, चलो, ten of cups, six of cups, sun, yellow जी <laughs> और बॉटम ऑफ द डेक है एस ऑफ कप्स। तो एस ऑफ पेंटिकल्स भी है आपके लिए और एस ऑफ कप्स भी है आपके लिए। सो, अब मैं डिटेल में बताती हूँ कि किस तरीके से ये साल, वैसे अगर मैं नहीं भी बताऊं, सन का कार्ड देखकर आपको समझ आ ही जाना चाहिए कि जो अगला साल है आपके लिए बहुत ज्यादा लकी रहने वाले, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनका, अ, बर्थ, जिनका मूलांक या भाग्यांक आठ बनता है, ठीक है। अगर आप, अ, में से किसी का भी आठ है, जो कि मुझे मैसेज मिल रहा है तो मैं दे रही हूँ, तो उनके लिए तो ये साल किसी मिरेकल से कम नहीं रहेगा, ठीक है। सो, कहाँ कहाँ से लक साथ देगा? अगर आप मैरिड हैं या आप शादी करना चाहते हैं तो आपके लिए साल बहुत लकी साबित होगी। आपका पार्टनर आपको मिल जाएगा, डेस्टिन पार्टनर, आपका ट्रू लव आपको मिल जाएगा। शादी होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं। मैरिड हैं तो आपकी मैरिड लाइफ बहुत ही ज्यादा अच्छी हो जाएगी इस साल में। अगर आप अपने हस्बैंड से या वाइफ से अलग रह रहे हैं काम के चलते, तो कुछ तो ऐसा होगा, जैसे आप हो सकता है ट्राई कर रहे हो कि आप लोग साथ में रहने लग जाएं, कहते हैं ना कुछ जुगाड़ वुगाड़ करना, तो वो काम कर जाएगी नेक्स्ट ईयर दो हज़ार चौबीस में। तो दो हज़ार चौबीस में आप दोनों साथ रहने लग जाओगे। एंड, uh, अगर आप लोग साथ रह रहे हैं और कुछ फैमिली इश्यूज हैं तो वो भी आप सॉर्ट आउट कर लोगे। मतलब टेन ऑफ कप्स है यार, टेन ऑफ कप्स यानी किसी यहाँ पर कपल है और उनके दो छोटू मोटू किटू पिटू भी हैं, तो पूरा मतलब family माहौल बना हुआ है। तो family के साथ में आप सेलिब्रेट करने वाले हो हर एक मोमेंट को। तो family में लड़ाई झगड़े हो गए, या family में किसी की हेल्थ अच्छी नहीं है, या आपके पार्टनर से आपकी नहीं बन रही, या आपको शादी करनी है शादी नहीं हो रही, ये सारी चीजें अगर हैं तो उन सब का सोल्यूशन आपको नेक्स्ट ईयर मिलेगा। नेक्स्ट ईयर आप एंजॉय करने वाले हो आपकी family के साथ, कुल मिला के ये है। और अगर आपकी family नहीं है, family मिल जाएगी, ऐसे मान के चलो। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनकी family नहीं होती, मालूम है। तभी मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि जो आपके पास है उसके लिए क्या करो, ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करो। <laughs> कई बार ना जो आपके पास है जिसकी आप वैल्यू नहीं समझ रहे, लोग तरसते हैं, ठीक है। सिक्स ऑफ कप्स के साथ में क्या है कि कोई तो ऐसा मित्र आपको मिल सकता है जो बहुत पहले कभी बचपन में आपको मिला हो, या फिर हो सकता है कि अगर आप किसी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपने पास्ट से तो वो वापस आ सकते हैं। प्लस आपको बेबी गिफ्ट मिल सकता है, यानी कि आप कंसीव कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कंसीव करना, family बनाना, तो छोटू मोटू किटू पिटू आ सकता है नेक्स्ट ईयर। एंड ऐसा भी हो सकता है कि आप किसी को अडॉप्ट करें, अगर आपकी इच्छा है अडॉप्ट करने की, तो नेक्स्ट ईयर आपकी वो इच्छा भी पूरी हो जाएगी। ऐसे बहुत से घरों में ऐसा हो जाता है कि हस्बैंड वाइफ चाहते हैं कि अडॉप्ट करें, लेकिन घर वाले नहीं मान रहे होते। वो कहते हैं पता नहीं कौन सा caste है, कौन सा religion है, हमें क्या पता, या हमें पता भी है caste religion क्या है तो पता नहीं किसका बेबी है, ऐसे ऐसे करके बातें करते हैं। तो आप उनको कन्विंस कर पाओगे और एक बेबी आपके घर में आ जाएगा। दूसरा मुझे ये भी लग रहा है कि आप लोग हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर एक छोटू सा बिजनेस शुरू करें, जैसे होममेड चीज़ों का। जैसे अगर आप घर में आ, कुछ कपड़े वगैरह बनाते हैं या होम डेकोरेशन का कुछ सामान वगैरह बनाते हैं, तो उससे जुड़ा छोटू सा बिजनेस आप नेक्स्ट ईयर शुरू कर सकते हैं, जो कि जैसे जैसे महीने बीतेंगे वो बढ़ता चला जाएगा। विद द सन कार्ड मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि हेल्थ आपकी बहुत अच्छी होने वाली है। प्लस जिस जिस एरिया में भी लाइफ के आपको लगता है कि एक डार्कनेस डार्कनेस सी है या you know चीजें स्टक हो गई हैं, तो वहां पर आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा, वो डार्कनेस भी हटेगी और आपकी हेल्थ में भी बड़े बड़े सुधार होंगे, आपकी हीलिंग भी होगी। ढेर सारा प्यार और सम्मान विद स्टेबिलिटी आपको नेक्स्ट ईयर मिलने वाला है। ये कैसे मैं बोल रही हूँ, with ace of cups and ace of pentacles के साथ। एस ऑफ पेंटिकल्स यानी कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, ठीक है। तो अगर अभी आपको लग रहा है कि बिजनेस नहीं चल रहा, जॉब में ठीक से उतना अर्न नहीं कर पा रहे हो, मान लो आप रेंट पर रहते हो तो आपको लगता है रेंट ही पूरा दिए दे रहे हो, कुछ सेविंग नहीं हो पा रही, तो नेक्स्ट ईयर ऐसा होगा कि या तो आप जहां जॉब कर रहे हो वहां कुछ बदलाव होंगे, या हो सकता है आपका आप जॉब ही बदल दो, कंपनी बदल दो, बट आपकी जो फाइनेंशियली दिक्कतें चल रही हैं, आप स्टेबल जितनी स्टेबिलिटी चाहते हो वो नहीं आपको मिल पा रहा है, नेक्स्ट ईयर आपको मिलेगा। एस ऑफ कप्स के साथ में लव, कंपैशन, रिस्पेक्ट आपको बहुत ज्यादा मिलने वाली है। और किसी तरीके का अगर डर है आपके अंदर तो वो डर आपके अंदर से मिटेगा, स्पेशली अगर आपकी राशि है स्कॉर्पियन। ओके, तो राशियां जो कि मैंने नहीं बताई वो भी बता देती हूँ। वृश्चिक राशि के आप हो सकते हैं, सिंह राशि के हो सकते हैं, आ, कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि आप हो सकता है एरीज भी हो, एंड कुंभ राशि भी आपकी हो सकती है। राशियां मुझे यहाँ पर नजर आ रही हैं। तो ये सब कुछ कहीं ना कहीं आप रिसीव करने वाले हैं। इस तरीके से इस साल जो है बहुत ही ज्यादा लकी साबित होगा। अब यहाँ से तीन कार्ड्स मैं निकालूंगी, यहाँ से भी क्लैरिटी लेंगे कि और कहाँ पर आपका लक जो है वो बेहतर तरीके से काम करेगा। ओके, तो पहला आया है हेल्थ, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ये पाइल वन में भी आया था और मैं बहुत खुश हूँ जब आपके लिए ऐसे कार्ड्स आते हैं हेल्थ को लेकर। एक्चुअली हेल्थ नहीं है ना तो कोई भी चीज़ आप एंजॉय नहीं कर सकते, सेलिब्रेट नहीं कर सकते। वेरी हैप्पी कि हेल्थ को लेकर कार्ड्स आ रहे हैं। तो हेल्थ को लेकर आप काफ़ी, मतलब इस मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। आप वैसे भी देख रेख रखते हो, वैसे नहीं हो मतलब कुछ भी खा लिया कुछ भी पी लिया, लेकिन अगर कर रहे हो तो फिर गलत है, क्योंकि अगर आपकी ये राशियां हैं जो मैंने बताई हैं तो ये तो काफ़ी अलर्ट रहते हैं अपनी हेल्थ को लेकर। ठीक है, मनी, तो फाइनेंशियली आप स्टेबल होने वाले हो। मैंने पहले ही आपको बोला कि पैसा जो है, पैसे के मामले में आप लकी रहोगे। पैसा कहीं अटका वटका है ना, वो भी मिल जाएगा। और अगर आप कोई स्कीम सोच रहे हो पैसे को you know double करने का, या मंथली इनकम आती रहे कहीं इन्वेस्ट करने का, इस तरीके से, तो वो भी इच्छा आपकी पूरी होगी। तो पैसे की तरफ से आपकी जो चिंता है वो हट जाएगी, लकी साबित होगा। हर तरफ से आपको पैसा दिखेगा नेक्स्ट ईयर आता हुआ। ऐसे <laughs> हम लोग छोटे थे ना तो ऐसे घर की सफाई करते थे, कहीं से भी मिल जाते थे <laughs> याद है, बड़ी खुशी होती थी। तो जब लक्ष्मी आती है ना तो ऐसे आती है <laughs> नहीं तो अपना पर्स देखते रहो, इधर उधर छानते रहो, एक एक रुपया नहीं निकलता, तो ये हो जाता है। तो नेक्स्ट ईयर आपके लिए वही है, आप जहां भी हाथ लगाओगे वही समझ लो कि वो चीज सोना बन गई। और फैमिली, जो कि मैंने आपको पहले ही बोला था, सी कैसे लिंक्ड होते हैं सारे कार्ड्स, एंड सी रिलेशनशिप मैंने आपको बोला था। तो इस लिहाज से ये जो आपका आ, साल है काफी ज्यादा लकी साबित होगा फॉर यू।
और ऐसे जो लोग हैं ना जो आपसे जलते हैं या आपको डराते हैं, डीमोटिवेट करते हैं, उनका साइकिल एंड हो जाएगा नेक्स्ट ईयर। और अगर ऐसे लोग जा चुके हैं लेकिन उनका दर्द आपके अंदर है तो उसकी हीलिंग हो जाएगी। ये होने वाला है, दिख रहा है। एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स, मैंने गिफ्ट्स के बारे में आपको बोला था, राइट एनसी? तो लोग ऐसे काफी मिलेंगे आपको जो कि रेसिप्रोकेट करेंगे इस बारी। अगर अभी तक आपको ऐसे लोग मिले जिनको आप प्यार करते थे, सामने वाला नहीं करता था प्यार, तो इस साल ऐसा होगा कि आपको लोग ऐसे ही मिलेंगे जो कि रेसिप्रोकेट करें और आप अगर उनके लिए कुछ करते हो तो उसका सम्मान करें वो लोग, ठीक है। गो द डिस्टेंस. काफी सारी प्लानिंग्स होंगी आपकी। अम, हर महीने आप सोचोगे कि नेक्स्ट मंथ क्या करना है, ऐसा होगा। जनवरी है तो फरवरी में क्या कुछ नया करना है, क्योंकि जनवरी में रिजल्ट्स काफी अच्छे मिले। फिर फरवरी के लिए प्लानिंग जो करी है उस पर काम करोगे, वहां से रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे तो सोचोगे अब मार्च में कुछ और नया ट्राई करना है। अटके नहीं रहोगे। जब रिजल्ट्स अच्छे मिलते हैं ना तो हम आगे बढ़ते चले जाते हैं, तो वो चीज़ है बाय द बुक। और जो भी करोगे प्लानिंग के चलते करोगे, ऐसा नहीं यूं ही कुछ भी कर लिया। इलेवन भी यहाँ पर आया है। And see bottom of the deck क्या है, हैप्पी हैप्पी। <laughs> तो कहीं ना कहीं ये जो साल है आपको, अ, इतने सारे मिरेकल्स, इतने सारे गिफ्ट्स देगा कि आप बहुत बहुत खुश रहोगे। और देख लेते हैं आपके लिए क्या है। <laughs> Very happy for you guys. Growth, तो आपकी ग्रोथ होगी नेक्स्ट ईयर हर तरफ से, मतलब स्पेशलिटी एंड, uh, फाइनेंशियली भी हर तरह से मतलब ग्रोथ है आपकी। डिसिप्लिन, तो ये मैंने आपको बोला था कि अगर आप हेल्थ वगैरह का नहीं देखते हो, सोचते नहीं हो, तो थोड़ा सोचो, आप करोगे नेक्स्ट ईयर। और यहाँ पर ये भी अफर्मेशन है कि मैं जो भी सोच लूँ वो हो ही जाता है, तो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस आएगा और सरेंडर आप करोगे। सरेंडर का जो कॉन्सेप्ट है वो भी आपको समझ आ जाएगा कि ओके ऐसे काम करती हैं चीजें, ये वाली चीज, ठीक है। एक डेक से और कार्ड्स देख लेते हैं और फिर हमारी रीडिंग हो जाती है कंप्लीट। ये हम्म, वर्क थ्रू योर फियर्स, वो मैंने आपको बोला क्योंकि मून की एनर्जी थी और फिर से देखो यहाँ पर स्कॉर्पियन एनर्जी है, तो किसी तरीके का डर है ना, उस पर थोड़ा काम करना आप, तो साल आपको और भी ज्यादा अच्छा जाएगा। Be bold and make the first move. अगर यही डर की वजह से थोड़ा आप, you know, आगे नहीं बढ़ पाते हो या रिस्क नहीं ले पाते हो, इस पे थोड़ा काम करो तो साल और भी अच्छा जाएगा और हमेशा के लिए जाएगा। मतलब आगे भी जो साल है वो अच्छे जाएंगे, आपकी डर की वजह से कहीं ना कहीं चीजें रुक जाती हैं, ऐसा है।
You are very close to achieving your goal. Okay, all right guys, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें एंड रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thank you so much for watching the video. कल फिर से मिलते हैं। Till then take care, bye bye. Hey guys, तो अगर आपने चूज किया है ग्रुप नंबर थ्री जो कि कुछ इस तरीके से है, अगर आपके बर्थ मंथ्स जो हैं वो कुछ इस तरह से हैं, मार्च, जून, सितंबर एंड दिसंबर, जिसमें सितंबर में टी ही नहीं बनी हुई है। एनीवेज कोई बात नहीं, जाने दो, अपनी फैमिली है, सब समझते हैं। <laughs> तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट ईयर आपके लिए कितना लकी साबित होगा। कार्ड्स कर लेती हूँ शफल और फिर हम करते हैं हमारी रीडिंग। जरा प्रार्थना कर लूं, just a minute. All right, group number three, group number three, group number three. Okay, तो यहाँ पर आया है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, सबसे पहला card. Then we have king of swords, queen of wands, king of pentacles. ये क्या हो रहा है? <laughs> King, queen, king, queen, magician, seven of pentacles. Low king of wands भी आ गया। जोड़े आ रहे हैं, जोड़े जोड़े। The emperor, nine of pentacles, the empress. क्या बात है भाई। Queen of pentacles, king of pentacles, queen of wands, king of wands, emperor, empress. ये ऐसी रीडिंग तो पहले आई थिंक कभी भी नहीं आई <laughs> इतने सालों में। The hanged man. All right, bottom of the deck क्या है? हर्मिट है। ओके, पावरफुल रहेगा ये साल आपके लिए। यहाँ से भी देख लेते हैं कुछ कार्ड्स और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो पहले तो मैं आपको बताऊंगी आपका पर्सनालिटी टाइप क्या है, थोड़ा आपको अच्छा लगेगा सुनकर जानकर, और फिर आप रीडिंग देखिएगा। मैजिशियन फिर से आता है for you, page of swords आता है, जस्टिस है, मेजर अरकानास आ रहे हैं आपके लिए, स्ट्रेंथ है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स है, और देखो ये निकलने की कोशिश कर रहा था, डेथ, अगेन मेजर अरकाना। तो देखते हैं क्या कुछ है। राशियों की अगर मैं बात करूं, राशियों से शुरू करती हूं, तो राशियां मुझे लगता है एक तो जेमिनाई है, कैप्रिकॉन भी है, मीन राशि है यानी कि पाइसेन हो सकते हो, कैंसर भी लग रहा है कुछ लोगों के लिए, कर्क राशि, वर्गो भी लग रहा है, हो सकता है, वृश्चिक, लिब्रन भी है एनर्जी यहाँ पर, तो लिब्रा भी हो सकती है, यानी कि तुला राशि के भी हो सकते हो। और जो राशियां छूट गई हैं, ज़रूरी नहीं कि वो नहीं हो, आ, लेकिन इनका प्रभाव थोड़ा ज़्यादा था तो मैंने आपको बता दिया। अब थोड़ा आपका पर्सनालिटी टाइप मैं यहाँ पर बताऊंगी, क्या पर्सनालिटी है आपकी। पर्सनालिटी आपकी ऐसी है, आपको पहचानना बड़ा मुश्किल है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर कोई बहुत क्लोज है ना आपके आ, तो ही वो आपको समझ पाएगा, अदरवाइज लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। आप इस तरीके के इंसान हो। हो सकता है आपके पेरेंट्स भी आपको पूरी तरीके से ना समझते हो। मतलब ये कोई बुरी बात नहीं है, ये नहीं कह रही कि ये गलत है, नहीं। आप आप ना आ, आप बड़ी आसानी से चेंज हो जाते हो सिचुएशन को देखते हुए, ये है, ये मैं देख रही हूँ। जैसे आपके बात करने का तरीका, आपको किसी को ट्रीट करने का तरीका, उसको क्या पसंद है, उसके आधार पर आप चेंज हो जाते हो। अब ऐसा नहीं है कि इसकी वजह से आप खुद को तकलीफ देते हो, ना जी ना, आप वो तो नहीं हो। <laughs> हो सकता है आपका destiny नंबर वन हो या वन किसी तरीके से सिग्निफिकेंट हो नंबर आपके लिए, मतलब उनमें से नहीं हो कि खुद को बहुत पेन दोगे किसी को खुश करने के लिए, लेकिन ढल जाने में आपको दिक्कत नहीं लगती। आपको ये लगता है कि ठीक है ना। दूसरों के सीक्रेट्स जानने में आप बहुत you know curious रहते हो, किसी की लाइफ में क्या चल रहा है, क्या सीक्रेट है वो पता चल जाए। जैसे किसी का डायरी अगर आपको मिल गया ना, आप बिल्कुल भी नहीं छोड़ोगे उसको पढ़े बगैर, आप बिल्कुल पढ़ना चाहोगे, ये है आपके साथ। और अपना नहीं बताते हो जल्दी, <laughs> ये है। तो इसमें काफी अच्छे हो, और जानकर फिर उन, उनको उसी तरीके से खुश करना ये आपको पसंद है, क्योंकि वो आपको पसंद करें, क्योंकि आप सेंटर में रहो, क्योंकि हर कोई आपको जाने, हर कोई आपको माने, ये आपकी इच्छा रहती है कहीं ना कहीं। और हो भी टैलेंटेड, बात ये है, आपको ये लगता है कि मैं डिजर्व करती हूँ या डिजर्व करता हूँ, तो है भी काफ़ी अट्रैक्टिव हो, स्माइल भी बड़ी प्यारी सी है आपकी, एंड uh, बातें भी अच्छी करते हो, काम भी अच्छे से कर लेते हो, जॉब करते हो तो जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ कि कभी भी काम को बीच में नहीं छोड़ते, कंप्लीट करते ही करते हो, उसके लिए अप्रिशिएट किया जाता है, लेकिन संतुष्ट नहीं रहते होगे। जितनी तारीफें आपको मिलती हैं वो शायद आपको कम ही लगती हो, क्योंकि आपको लगता है आप डिजर्व ज़्यादा करते हो ये चीज़। लॉजिकल हो, जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर लॉजिकल हो, समटाइम्स इमोशनल हो, समटाइम्स, और कुछ लोगों को लेकर, हर किसी को लेकर इमोशनल नहीं हो जाते आप, कुछ लोगों को लेकर हो। अगर कोई आपसे बात करता है तो उसकी पूरी जानकारी लेते हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अभी मैं आपकी रीडिंग कर रही हूँ और अगर आपसे ये रेजोनेट हो जाती है तो फिर आप कोशिश करोगे मेरे बारे में जानने की, ऐसा तो ऐसा नेचर है आपका। और अगर आपको लगता है कि हाँ सामने वाला बंदा जेन्युइन है तो आप चाहोगे उसको अपने पास रखना, अपने साथ रखना, ये आपकी इच्छा रहती है। समय लेते हो कोई भी फैसला लेने पर, स्पेशली अगर बात रिलेशनशिप की हो, फ्रेंडशिप की हो, तो वही है, जानने पहचानने की इच्छा रहती है, जानते पहचानते उसके बाद भी थोड़ा समय लेते हो और फिर you know decision अपना जो भी है सुनाते हो। घूमने फिरने का काफ़ी शौक है आपको और ख्याल भी रखते हो, फैमिली का बहुत ख्याल रखते हो, देख रही हूँ, लोगों की हेल्प भी करते हो, फ्री की एडवाइस देते रहते हो, ये भी है आपके साथ, आप दे देते हो, आपको ये नहीं लगता कि मतलब क्या बोलेगा क्या कहेगा, ये करते हो आप। डॉक्टर हो सकते हो, मेडिकल फील्ड से हो शायद, या लेक्चरर हो सकते हो, प्रोफेसर, या फिर साइंटिस्ट, या फिर हो सकता है आपका अपना बिजनेस हो, पूरा एक एम्पायर सा लग रहा है मुझे। काफ़ी अबंडेंट हो, फाइनेंशियली अच्छे हो आप, अगर आप जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो तो, नहीं तो आपकी फैमिली बैकग्राउंड आपका काफ़ी अच्छा हो सकता है, काफ़ी रिच हैं आप लोग, ऐसा मालूम देता है। लुक्स का बहुत ख्याल रखते हो, अच्छा दिखना चाहिए। वैसे मुझे नहीं लगता कि आप कभी भी किसी के सामने यूं ही किसी भी तरीके के ड्रेस में चले जाते हो, जैसे नाइट ड्रेस में किसी के भी सामने आ जाना। अगर कोई मिलने आया है तो आप चाहते हो कि प्रॉपरली आप पहले तैयार हो, उसके बाद फिर मीटिंग हो, ऐसा।
एक अकड़ सी रहती है अंदर और वो नेचुरल है। वो ऐसा है कि शायद किसी से ये गुण मिला है, या तो मम्मा से या पापा से, किसी से मिला है, ऐसा मालूम देता है। ये ओवरऑल एनर्जी यही कहती है कि ऑब्जर्व बहुत करते हो चीज़ों को। ये है, कोई छोटी सी भी चीज़ होगी, कुछ भी किसी ने कुछ बोल दिया तो बात पकड़ने में बहुत एक्सपर्ट हो, गलतियां पकड़ने में बहुत एक्सपर्ट हो। जैसे अगर आप ऑफिस में हो या बिजनेस कर रहे हो या कुछ अकाउंट्स वगैरह आपके सामने रखे जाते हैं, कोई फाइल आपके सामने रखी जाए तो आप तुरंत वहां पर देख लोगे कौन सा स्पेलिंग मिस्टेक है या कौन सा सेंटेंस जो है वो गलत लिखा है, वो बहुत जल्दी आप पकड़ लेते हो। और हो सकता है इस तरीके के काम आपको दिए जाते हो कि भाई इनके पास ले जाओ, इनको डायरी दे दो, इनको ये डॉक्यूमेंट्स दे दो, ये देख लेंगे, बता देंगे, कुछ ऐसा। बहुत अच्छे मैनिफेस्टर हो, कुछ मैनिफेस्ट करते हो या विजुलाइज करते हो, बहुत अच्छे से करते हो। पैसे का महत्व पता है आपको। अगर आप एक रिच फैमिली से हो तो पता है, ये बड़ी बात है। अगर आप खुद अपने दम पर कुछ बनकर खड़े हुए तो पता है तो ठीक है, मतलब वो समझ आता है। लेकिन अगर किसी रिच फैमिली से भी हो तब भी आपको पता है कि पैसे का इंपॉर्टेंस क्या है। अदरवाइज तो बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है ना कि अच्छी फैमिली से होते हैं तो उनको उतना आइडिया नहीं होता क्योंकि उतना सफ़र नहीं किया होता है। कुछ लोगों के साथ ऐसा है, सबके साथ नहीं कह रही गाइस, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, लेकिन आपके साथ वैसा नहीं है। थोड़ा सा चीज़ों को कंट्रोल करने की आदत है, या फिर आपको लगता है आपने जो कहा वो बात ही सही है, आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा है। एंड ये कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ मैंने आपको पॉइंट्स बताए, चीज़ें हैंडल भी करते हो। असल में क्या है, आप बहुत टैलेंटेड हो और काफ़ी अट्रैक्टिव हो और मल्टीटास्किंग करने में बहुत अच्छे हो, तो आपको ये लगता है कि आप डिजर्व करते हो रिस्पेक्ट, लोगों का अटेंशन, ये सब कुछ। तो अगर वो चीज़ आपको नहीं मिले थोड़ा सा आपको बुरा लगता है, और बस यही है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो हैं टैलेंटेड, हैं काफ़ी you know attractive, लेकिन वो चीज़ उतना रियलाइज़ नहीं करते कि उनको इतना मिलना चाहिए, वो डिजर्व करते हैं, उनको नहीं पता रहता। आपको पता है, बस ये है। तो अगर आपसे ये रेजोनेट करिए तो मुझे ज़रूर बताएं <laughs> ये कितना आपसे रेजोनेट किया है, क्या कुछ है। लोगों की हेल्प करने के लिए आगे रहते हो, दिख रहा है, चैरिटी वगैरह करते रहते होगे आप, हेल्प करते रहते होगे। कैसी उसूलों के पक्के हो, दिख रहा है यहाँ पर अगेन। ओके, सो देखते हैं कि नेक्स्ट ईयर आपके लिए कितना लकी साबित होगा और कहाँ से, मतलब पर्सनल लाइफ से, प्रोफेशनल लाइफ से, कहाँ से। So let's see. Ten of pentacles आया है, दी वर्ल्ड आया है, फाइव ऑफ कप्स आया है।
ओके, तो यहाँ पर ये दो कार्ड्स और हैं जो कि मैं देखना चाहूंगी। एक तो सन हो गया, एक स्टार हो गया, मून ही बाकी है बस। The tower, hmm, seven of wands. Okay, एक तो ये साल आपके लिए लकी रहेगा क्योंकि जो कुछ आपने खोया है इस साल, ओके, अभी 2023 की मैं बात कर रही हूँ, इसमें अगर आपने कुछ खोया है, कुछ या बहुत कुछ खोया है, या इससे पहले भी आपने जो भी खोया है 2021 से आई थिंक, एक तो, एक तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है उन्नीस, उन्नीस, बीस, इक्कीस, ये मुझे टाइम दिख रहा है आपके लिए, और नहीं तो 2023 यही साल खोई हैं चीज़ें आपने। कुछ रिलेशनशिप्स हो सकते हैं, फ्रेंडशिप, आ, कोई प्रोजेक्ट, कोई अपॉर्चुनिटी, तो उसकी हीलिंग हो जाएगी नेक्स्ट ईयर, ऐसा होगा। तब मैं ये नहीं कह रही कि वो सारी चीज़ें वापस ही आ जाएंगी, कुछ लोगों के लिए वापस भी आ सकती हैं, मतलब वापस आने से हीलिंग हो जाएगी, लेकिन सबके लिए नहीं कहूंगी, बट हीलिंग हो जाएगी। अब हीलिंग का मतलब क्या है? हीलिंग का मतलब ये है कि जो भी आपके पास से गया है ना, उसको लेकर जो दुख है अंदर वो नहीं रहेगा, क्योंकि आपको समझ आ जाएगा कि वो चीज़ क्यों गई। जैसे मान लीजिए आप रिलेशनशिप में थे और ब्रेकअप आपका हो गया, या आपके पार्टनर की शादी किसी और से हो गई, तो आपको ये पता चल जाएगा कि उस व्यक्ति की अगर आपसे शादी होती, अगर वो आपके साथ होता तो आप खुश नहीं रह पाते। ओके, कोई भी व्यक्ति ऐसा आपको मिलेगा जो आपको क्लैरिटी देगा और विद गारंटी देगा, या कुछ तो आपको बताएगा, आपको लगेगा कि अरे यार इसको कैसे पता है, मतलब कोई साइकिक हो सकता है जो कि ये बताएगा, वो आपके पास्ट के बारे में कुछ चीज़ें कहेगा तो आपको यकीन होगा कि हाँ ये सही बोल रहा है। तो फिर फ्यूचर के भी बारे में बताएगा कि वो व्यक्ति अगर आपके जीवन में नहीं है ना तो बेटा आपकी प्रोटेक्शन हुई है, तो आपको बिलीव होगा, तो उससे ना आपकी हीलिंग हो जाएगी, ऐसा है। या फ्रेंडशिप को लेकर है, या मान लीजिए बिजनेस में कोई अपॉर्चुनिटी, या आपने बिजनेस किया वो नहीं चला, तो उससे जुड़ी कोई क्लैरिटी जो है वो आपको मिल जाएगी, तो हीलिंग हो जाएगी। तो इस मामले में काफी लकी है ये साल आपके लिए। हीलर्स आपको काफी सारे मिलेंगे, लोग ऐसे मिलेंगे जो आपकी हीलिंग करेंगे। जैसे कि आप कहीं जा रहे हो, रास्ते में, ट्रेन में, प्लेन में कोई मिल गया, बातचीत हो गई, कुछ उन्होंने बता दिया, तो हर वक्त पूरा साल ये होगा। जैसे आप किसी भी दुविधा में फंसोगे ना, आपको कोई तो मिल जाएगा समझाने बताने वाला, क्लैरिटी होगी, आप झट से आगे बढ़ जाओगे। दूसरा, कुछ भी कार्मिक पैटर्न्स अगर चल रहे हैं तो वो खत्म हो जाएंगे नेक्स्ट ईयर। कैसे होगा? कुछ पूजा वगैरह या तो आप करवाओगे कुंडली देखकर, या फिर वो टाइम कह सकते हैं कि टाइम ही हो गया है तो वो एंडिंग आपकी हो जाएगी। अचानक से ट्रैवल कर सकते हैं आप और ये काफी लकी साबित होगा। भले ही यहाँ पर द टावर है, लेकिन सन के साथ में और स्टार के साथ में इसका कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो टावर का जो कार्ड है ये किसी ऐसी न्यूज के बारे में बात करता है, किसी ऐसी घटना के बारे में बात करता है जिसके लिए आपकी एक्सपेक्टेशंस नहीं है, अनएक्सपेक्टेड है कुछ, ओके, और अचानक से वो होगा। तो सी अगर ये कॉम्बिनेशन नहीं बनता, मान लीजिए यहाँ पर आ, आ जाता हाई प्रिस्टेस या फिर यहाँ पर आ जाता जस्टिस, तो कहते कि कुछ ऐसा होने वाला है जो कि थोड़ा है तो अच्छा लेकिन सुनने देखने में अच्छा नहीं लगेगा। अब क्योंकि सन और स्टार है, इसका मतलब है कोई बड़ी अच्छी खबर आपको मिलेगी या कोई ऐसी यात्रा हो सकती है जिससे बहुत बड़ा प्रॉफिट आपको होगा, ठीक है। ये पॉसिबिलिटीज यहाँ पर हैं नेक्स्ट ईयर के लिए। अचानक से कुछ प्लान हो जाएगा, आपका प्रॉफिट हो जाएगा कि जॉब लग सकती है, किसी और कंट्री में सेटल हो सकते हो, या you know आपका सोलमेट या आपका जो ट्विन फ्लेम है वो मिल सकता है, उसके साथ में जर्नी शुरू हो सकती है, ऐसा हो जाएगा। और एक कार्मिक जो पैटर्न है आपका, साइकिल चलते हैं, वो खत्म हो जाएगा। बाकी के जो संदेश मिलते हैं फैमिली को लेकर हैं कि फैमिली में अगर किसी की हेल्थ खराब है तो सही हो जाएगी और उससे काफी सारी खुशियां आएंगी, क्योंकि आपको I think लगता है कि उनका सही होना बहुत जरूरी है, है हालांकि हम सभी को लगता है, लेकिन आ, कुछ ऐसा होगा कि लंबे समय से लगातार फैमिली में लोग बीमार होते जा रहे हैं और उनको जैसे तैसे आपने हील किया, अब ये लास्ट में कोई तो बचे हैं तो आपको लग रहा है बस ये और हो जाएं तो मैं चिंता मुक्त हो जाऊंगी या हो जाऊंगा, तो वो होने वाला है नेक्स्ट ईयर। इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो फाइनली जो मतलब कहते हैं ना कि ये आखिर मुश्किल है, अगर ये भी ना रहती तो हम बहुत खुश होते, सुकून में होते, तो वो काम आपका होने वाला है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो साल आपके लिए काफी लकी है। दूसरा ये कि सन का कार्ड अगर आ गया तो मुझे फिर अलग से कुछ अगर मैं नहीं भी एक्सप्लेन करूं तब भी आप समझ जाओ कि जहां जहां पर भी आपको डार्कनेस दिखाई दे रही है वहां पर लाइट आने वाली है, यानी कि पूरा साल खुशियों से भरा रहने वाला है। और मैजिशियन तो आपके लिए दो बार यहाँ पर आया है, तो कुछ भी मैनिफेस्ट करोगे वो रियलिटी में चेंज होगा ही होगा, और ट्रिपल वन आपको दिखना शुरू हो जाएगा। तो यहां से देख लेते हैं कौन से कार्ड्स आप रिसीव करने वाले हो। ओके, प्रोफेशनल लाइफ आपके लिए काफी अच्छी रहेगी। यहाँ पर ये साल काफी लकी साबित होगा आपके लिए। कोई भी आप प्रोजेक्ट लेते हो या कोई जॉब करते हो, बिजनेस करते हो या किसी को कुछ जिम्मेदारी देते हो, कोई प्रोजेक्ट देते हो अगर किसी को, तो वहां से भी आपको लाभ होने वाला है, जम के होने वाला है, ये मान के चलो। और देख लेते हैं दूसरा क्या कार्ड आता है, कहाँ से लकी साबित होगा ये आपका साल।
ओके, ये कार्ड आ रहा है, इसको ले लेते हैं। family, जो कि मैंने आपको बताया कि family से जुड़े जो भी आ, मुद्दे हैं, जो परेशानियां हैं, वो हल हो जाएंगी। अगर ऐसा कुछ है जैसे आपकी सिस्टर की मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, उसकी वजह से कुछ इश्यूज चल रहे हैं, तो वहां पर भी आप, आपको आराम मिलेगा, मतलब उनकी जो मैरिड लाइफ है उसमें सुधार होगा। ओके, अब ये मैसेज किससे रेजोनेट करेगा नहीं जानती, मिला तो मैंने दे दिया। और क्लैरिटी, क्लैरिटी मिलती रहेगी। मैं अभी आपको बोल रही थी ना कि आपको कोई तो व्यक्ति, मतलब ढेर सारे हीलर्स आपको मिलेंगे, एडवाइजर आपको मिलेंगे, जहां पर भी आपको लगेगा कि आप अटक रहे हो वहां पर वो आपको क्लैरिटी दे देंगे। ये होता रहेगा। स्टेटस आपका काफी अच्छा बनेगा नेक्स्ट ईयर। ये सब कुछ है। और देख लेते हैं क्या कार्ड्स हैं आपके लिए। ऐसे करती है रीडिंग लिंक। <laughs> टिकटॉक, तो <laughs> टिकटॉक है यहाँ पर। आ, साल खुशियों में बीतेगा और समय कब निकल गया पता भी नहीं चलेगा। एक्चुअली जब ढेर सारी खुशियां मिलती है ना तो ऐसे होता है। प्लस इसका मतलब ये भी है कि काफी सारे काम होंगे करने के लिए, कोई सेलिब्रेशन भी हो सकता है, कई सारे हो सकते हैं। एक्चुअली मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके घर में आपके सिस्टर की या ब्रदर की शादी हो सकती है। आ, ये मुझे सबसे पहले मैसेज मिला था। आपकी अपनी शादी हो सकती है, आपका पार्टनर आपको मिल सकता है। तो ऐसे ऐसे करके ना फंक्शंस होते रहेंगे, सेलिब्रेशन होता रहेगा और टाइम कैसे निकल गया पता नहीं चलेगा। दूसरा, नो प्लेस लाइक होम। हो सकता है आप अपना घर भी खरीद लो नेक्स्ट ईयर, अपना ऑफिस खरीद लो, अपनी फैमिली से मिल जाओ, लोग ऐसे मिले जो कि फैमिली के जैसे हों, तो इस लिहाज से भी ये जो साल है बहुत लकी रहने वाला आपके लिए है। एंड यहाँ पर एक कार्ड और आता है जो कि है नंबर फाइव। अगर आपको अकेलापन महसूस होता है तो फाइनली आपका अकेलापन दूर होगा। और मैं आपको कुछ दिखाती हूँ। सेरेंडिपिटी, अचानक से ये जो आपका दर्द है फाइव ऑफ कप्स, और यहाँ पर भी अगेन फाइव नंबर के साथ में और फैन का कार्ड है, अचानक से अकेलापन आपका दूर होगा, अचानक से आपकी हीलिंग होगी। आई थिंक कोई तो दर्द आपका ऐसा है जो आपको लगता है कभी मिटेगा ही नहीं, ये जिंदगी भर रहने वाला है, कोई पछतावा भी हो सकता है, बट ट्रस्ट मी ये जाएगा और ये जरूर जाएगा। Hold your vision, fixed moon. मैं बताती हूँ अभी इसका क्या है मतलब। बिलीव इन द इम्पॉसिबल, मैं अभी आपसे कह रही थी, see believe in the impossible. आपको कुछ सपने आएंगे, आपको कोई विजन आएगा, आपको कुछ इंडिकेशंस मिलेंगे, उन पर बस ध्यान देना नेक्स्ट ईयर और उनको डायरी में उतारते रहना। आप देखना फिर क्या कमा लो। <laughs> ठीक है। और यहां पर आपके लिए bottom of the deck, a personal issue reaches resolution.
तो जो भी परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, नेक्स्ट ईयर आपकी खत्म होकर ही रहेंगी। सिस्टर से, ब्रदर से जुड़ी इश्यूज हो सकते हैं या आपके अपने हो सकते हैं, जो भी पर्सनल इश्यूज हैं। मैं अभी बात कर रही थी रिग्रेट की, है ना। And see, I know that I can not change the past. आपको ये रियलाइज होगा कि पास्ट आप चेंज नहीं कर सकते, सो बेटर है मूव ऑन होना। दूसरा ये कि जो चीज़ें हुई हैं वो किसी रीज़न से हुई हैं, ऐसे ही नहीं हुई, ऐसे ही नहीं हो गई, ठीक है। और एक डिसिप्लिन आप मेंटेन करेंगे to accomplish your wishes. And तीसरा कार्ड आपके लिए आता है लव। तो लव के मामले में कहीं ना कहीं ये साल आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी साबित होगा। और यहाँ पर आता है success. So congratulations guys, next year आपके लिए लकी साबित होगा। और खुशी की बात यह है कि सभी के लिए पॉजिटिव रीडिंग आई है, किसी के लिए भी नेगेटिव मैसेजेस इस रीडिंग में नहीं आए। सो बहुत खुश हूँ। और जो कि मैंने बोला था कि नेक्स्ट ईयर सभी के लिए अच्छा रहेगा, कहीं ना कहीं इस रीडिंग में दिखा है वो। सो अफर्म करिएगा इसे और लगातार इसको रिपीट करते रहिए, सुनिए इस वीडियो को, रीडिंग को, और अफर्म करते रहना, तो वो चीज़ें हो जाती हैं रियलिटी में चेंज। और वैसे नहीं भी करोगे तब भी होगा। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye.